सिक स्पाइब और दोनों सेल्ट है या तो हम आज बात करने वाले स्पाइब नहीं नहीं आया था इंडिया में एपलिकेबल भू हुआ मैं इससे पहले का बात कर रहा हूँ, मैं before 1st July 2017 का बात कर रहा हूँ, इससे पहले जो है इंडिया में टीन चलती थी, Taxpayer Identification Number जिसको बोला जाता है, क्योंकि पहले जो है VAT और CSD, ठीक है, पहले VAT और CSD Tax में चलती थी, तो उसके लिए आपको टीन नमबर लेना होता है, ताकि आप टैक्स पेमेंट कर सके, या तो टैक्स को कलेक्शन कर सके, VAT कलेक्शन कर सके, CSD कलेक्शन कर सके, या पेमेंट कर सके, गवर्मेंट को, और टीन जो है, वो 11 डिजिट की होती थी, लेकिन जैसे ही GST 1 अप्रिल 2017 को आया, तो ये टीन का existence खतम हो गया, और उसके बाद GST इन Goods and Services Identification Number जो कि 15 डिजिट का होता है, ये applicable हो गया पूरे इंडिया में